बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय किचन. आज हम रमज़ान स्पेशल रेसिपी में बनाएंगे सूरत शहर के पास चिखली के बहुत ही फेमस चिकन मामना की रेसिपी। धुएंदार ये चिकन मामना हम घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और ये मामना chicken seekh kabab के जैसे ही होते हैं। और चिखली के ये मामना इतने फेमस है कि लोग दूर दूर से और जगह जगह से यहाँ पे खाने आते हैं। ये मामना अंदर से बहुत ही जूसी और सॉफ्ट बनता है और अगर इफ्तार में आप ये चिकन मामना को बनाएंगे तो रोज़ेदार इसे बहुत ही शौक से खाएंगे। घर के आसान से ही मसालों से ये चिकन मामना बनता है, पर ये बहुत ही टेस्टी बनता है और हरी चटनी और नींबू प्याज के साथ ये मामना बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए देख लेते हैं चिकन मामना कैसे बनाना है। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम चिकन को अच्छे से धो लिया है और चिकन मैंने बोनलेस ली थी और चिकन को मैंने मिक्सी में चला के इस तरीके से चिकन का कीमा बना लिया है। मिक्सी में ये बहुत ही अच्छे से पीस जाता है और बिल्कुल बारीक ही हमें चिकन को पीसना है। अब हम चिकन मामना का मसाला तैयार करेंगे। तो मसाला बनाने के लिए हम पहले तो इस तरीके से चिली कटर ले लेंगे और चिली कटर में हम इसका मसाला बनाएंगे। तो चिली कटर में हम सबसे पहले अदरक और लहसुन डालेंगे, जिसमें मैंने 15 से 20 लहसुन की कलियाँ ले ली है और 2 इंच के अदरक के टुकड़े को काट के ले लिया है, तो वो हम चिली कटर में डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे मिर्ची। तो यहाँ पे मैंने 2 किस्म की मिर्ची ले ली है। तो एक मैंने हरी मिर्ची 8 से 10 ले ली है और दूसरी मैंने जो हरी मिर्ची पक के लाल हो जाती है वो भी मैंने 7 से 8 ले ली है। और ये लाल मिर्ची मामड़ा में बहुत ही अच्छी दिखती है, पर अगर आपके पास ये ना हो तो आप सिर्फ हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं। तो मिर्ची को भी हम चिली कटर में डाल देंगे और चिली कटर को चलाते हुए इसका मसाला हम बना लेंगे। मिक्सर में पीस के भी हम ये मसाला ले सकते हैं, पर वो बहुत ही बारीक पीस जाता है। पर अगर हम इस तरीके से चिली कटर में ये मसाला बनाएंगे तो मसाला हमारा बहुत ही अच्छा चॉप किया हुआ दरदरा सा बनता है। तो चलिए मसाले को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं कि हमारा मसाला बहुत ही अच्छा कलरफुल लग रहा है और चिली कटर में करने से ये मसाला बहुत ही अच्छा इस तरीके से दरदरा होता है, जो मामड़े में बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास चिली कटर ना हो तो आप इसे चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। तो ये मसाला हमारा रेडी है। अब हम एक बड़े से बाउल में चिकन ले लेंगे और इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले ली है। हमने हरी मिर्ची तो डाली हुई है, पर लाल मिर्च से कलर बहुत ही अच्छा आएगा। 1 चम्मच गरम मसाला ले लिया है। टेस्ट के मुताबिक नमक, 2 चम्मच जितना धनिया पाउडर, 1 चम्मच भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर और आधी चम्मच से थोड़ी ज़्यादा हमने हल्दी ले ली है। तो ये सारे मसाले हम चिकन में डाल देंगे। अब हमने जो चिली कटर में मसाला बनाया था वो भी डाल देंगे।
अब मैंने यहाँ पे दो बड़ी प्याज को चॉप कर लिया है और प्याज को हमें इस तरीके से बारीक बारीक ही चॉप करना है। बहुत बड़ी बड़ी प्याज हमें नहीं काटनी है। और प्याज का सारा पानी मैंने इस तरीके से निचोड़ के निकाल लिया है। प्याज का पानी निकालना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो हमारा मिक्सर बहुत ही ढीला हो जाएगा। तो अब ये प्याज को भी हम मसाले में डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पे एक मुट्ठी जितना हरा धनिया काट के ले लिया है और उतना ही मैंने पुदीना भी बारीक बारीक काट के ले लिया है, तो ये भी हम डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच भर के देसी घी। आप इसकी जगह पे तेल या तो बटर भी डाल सकते हैं। ये डालने से हमारा चिकन मामना अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनता है। तो चलिए सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मसल के मिक्स कर लेना है और इसे हमें हाथ से ही इस तरीके से अच्छे से दबाते दबाते हुए मिक्स करना है। और इसमें हमने जो अदरक, लहसुन और मिर्ची को बारीक चॉप करके डाला है ना, तो उससे ही जब हम चिकन मामना खाएंगे तो मुंह में उसके चंक आएंगे, तो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। और आप देख सकते हैं कि हमने फुल मसाला इसमें डाला है, तो इससे ये बहुत ही कलरफुल लग रहा है। तो अच्छे से इसे हमें चार से पाँच मिनट तक मिलाते रहना है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है और सारे मसाले एक दूसरे के साथ अच्छे से मिल गए हैं। और इस टाइम पे अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा ढीला हो गया है तो आप इसमें दो चम्मच बेसन को भून के डाल सकते हैं। पर इस तरीके से प्याज का अच्छे से पानी निकाल के फिर आप ये मसाला बनाओगे तो आपका ये बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो देखिए इस तरीके का हमारा ये मिक्सर बनना चाहिए। तो अब हम इसमें कोयले का दम कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने प्याज का एक पत्ता रख दिया है और उसके ऊपर मैंने जला हुआ कोयला रख दिया है। अब हम इसमें आधी चम्मच जितना घी डालेंगे और तुरंत ही हम इसे कवर कर देंगे। अब 10 मिनट के लिए हमें इसे ऐसे ही ढक के रहने देना है। 10 मिनट के बाद हम इसे खोल के देख लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त इसमें से खुशबू आ रही है और कोयले का स्मोकी फ्लेवर चिकन के मसाले में अंदर तक अच्छे से बैठ गया है। अब हम कोयला और प्याज का पत्ता हटा लेंगे और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोयले का स्मोकी फ्लेवर अच्छे से सारे मसाले में मिक्स हो जाए। अब आप ये चिकन मामना को तुरंत ही बना सकते हैं, पर अगर आप इसे एक से दो घंटे का रेस्ट दे के फिर बनाएंगे तो चिकन मामना और ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो रमज़ान में आप क्या करेंगे कि सुबह में ही इसका सारा मसाला यहाँ तक का बना के रख देंगे और फिर शाम को इफ्तार के टाइम पे मामना को बना लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तब मैं इसे ढक के दो से तीन घंटे के लिए फ्रीज़ में रख दूंगी। और अब हम ये मामने के साथ खाए जाने वाली स्पेशल Green Chutney बनाएंगे। तो इसके लिए हम मिक्सी में मुट्ठी भर हरा धनिया ले लेंगे और मुट्ठी भर हम इसमें पुदीना भी डाल देंगे। सात से आठ हम लहसुन की कलियाँ डालेंगे और तीन हम तीखी वाली हरी मिर्ची डालेंगे। टेस्ट के मुताबिक नमक डालेंगे और आधा नींबू हम निचोड़ के डाल देंगे।
अब हम इसमें दो चम्मच जितना दही डाल देंगे। वैसे आप इसमें दही नहीं डालोगे तो भी चलेगा, चटनी का टेस्ट तो अच्छा ही आएगा, पर चटनी का बहुत ही ज़्यादा ग्रीन कलर आ जाता है। तो दही डालने से चटनी का कलर थोड़ा लाइट होगा और चटनी हमारी थोड़ी सी पतली भी बनेगी। तो चलिए सारी चीज़ों को हमें अच्छे से पीस लेना है। तो देखिए मामने की स्पेशल चटनी यहाँ पे हमारी रेडी हो गई है। ये चटनी के साथ ही चिकन मामना खाने से बहुत ही टेस्टी लगता है और जब हम वहाँ पे खाने जाते हैं तो यही चटनी वहाँ पे सर्व की जाती है। मिक्सी में थोड़ा सा पानी डाल के हिला के डाल देंगे और अल्हम्दुलिल्लाह ये चटनी आप कोई भी चिकन और मटन की फ्राई आइटम के साथ बनाएंगे तो फ्राई आइटम और ज़्यादा टेस्टी लगेगी। ये देखिए आप इसका कलर भी देख सकते हो। अगर आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसकी क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हो। तो हमारी टेस्टी चटनी यहाँ पे तैयार है। तो अभी हम इसे साइड पे रख देंगे। और देखिए हमारे यहाँ पे दो से तीन घंटे हो गए हैं और इसे मैंने फ्रीज में से निकाल लिया है। तो चलिए अब हम मामना बना लेंगे। तो पहले तो हम एक बाउल में एक ग्लास जितना पानी ले लेंगे और उसमें हम एक चम्मच जितना तेल डाल देंगे और पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इससे हमारी सीख बहुत ही अच्छी बनेगी और बनाने के टाइम पे हाथों में चिपकेगी भी नहीं। अब बाज़ार में तो ये seekh kabab बनाने के लिए जो सीख आती है उसके ऊपर ये कबाब बनते हैं, पर सीख हर किसी के घर पे नहीं होती है। तो हम क्या करेंगे कि इस तरीके से कोई स्ट्रो ले लेंगे। आप इसकी जगह पे पेंसिल भी ले सकते हो और इसके ऊपर हमें अच्छे से तेल लगा लेना है। और अब हम तेल पानी वाला हाथ करेंगे और थोड़ा सा हम इसमें से मिक्सर उठाएंगे और हाथ में इस तरीके से इसका गोला बना लेंगे और गोला बना के इस तरीके से थोड़ा लंबा शेप दे देंगे। और फिर हम इस तरीके से बीच में से स्ट्रो को डालेंगे और हल्के हाथों से हम इस तरीके से इसे डाल देंगे और फिर इस तरीके से दबाते हुए इसे लंबा शेप दे देंगे। तो देखिए हमने तेल पानी वाला हाथ किया था तो हमारे हाथों पे बिल्कुल भी चिकन चिपकती नहीं है और बहुत ही आसानी से इसका इस तरीके से सीख का शेप आ जाता है। तो देखिए इस तरीके से लंबी हमें सीख बना लेनी है। तो चलिए हम सीख को स्ट्रो में से हल्के हाथों से इस तरीके से निकाल लेंगे। तो स्ट्रो के ऊपर भी हमने तेल लगाया हुआ था तो सीख हमारी बहुत ही आसानी से निकल जाती है और बीच में इस तरीके से हॉल हो जाता है। तो उससे ही हमारा ये seekh kabab या तो मामना बहुत ही अच्छे से जल्दी से पक जाता है। और वहाँ पे इस तरीके से लंबे लंबे ही चिकन मामना बनते हैं और बिल्कुल यही साइज़ के बनते हैं। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे फ्लैट कढ़ाई में मैंने इस तरीके से तेल गर्म कर लिया है। तो हम इसमें धीरे से मामना रख देंगे। तेल हमारा गर्म हो जाए उसके बाद हमें गैस की फ्लेम को मीडियम टू स्लो कर देना है। तो इसी तरीके से हम मामना बनाते जाएंगे और तेल में डालते जाएंगे। और मामना को हमें डीप फ्राई नहीं करना है। कढ़ाई में इस तरीके से आधे तक ही तेल भर के सैलो फ्राई जैसा ही हमें मामना को करना है। मीडियम टू स्लो फ्लेम पे हम इसे फ्राई होने देंगे और नीचे से अच्छे से गोल्डन कलर आ जाए वहाँ तक हम इसे फ्राई करेंगे। चार से पाँच मिनट के बाद हम इसे घुमा के देख लेंगे। माशाअल्लाह आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया गोल्डन कलर आया है और बहुत ही बेहतरीन हमारा ये चिकन मामना लग रहा है। तो एक एक करके हम सारे seekh kabab को घुमा लेंगे।
और फिर हम दूसरी साइड से भी अच्छा गोल्डन कलर आ जाए वहाँ तक फ्राई होने देंगे। तो चलिए दूसरी साइड से भी हम चेक कर लेते हैं। तो दोनों ही साइड से हमारे मामने बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। और जब ये फ्राई होते हैं तो इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आती है। तो चलिए एक एक करके हम चिकन मामना को निकाल लेंगे। माशाल्लाह आप देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त लग रहा है। आप seekhkabab खाना भी भूल जाओगे इसके सामने, इतना टेस्टी ये चिकन मामना बनता है। तो आप ये चिकन मामना को एक बार ज़रूर से बनाइएगा, घर के छोटे बड़े सबको ये बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए एक एक करके हम सारे चिकन मामना को निकाल लेंगे और बस इसी तरीके से हम सारे चिकन मामना बना लेंगे। तो ये चिकन मामना हमने जो स्पेशल इसकी हरी चटनी बनाई है उसके साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए हमारे दूसरे चिकन मामना भी यहाँ पे फ्राई हो गए हैं। तो गर्मा गर्म हम इसे सर्व करेंगे। तो इस इफ्तारी में आप ये चिकन मामना ज़रूर से बनाइएगा। आपके घर में बच्चों को, बड़ों को इंशाल्लाह सबको बहुत ही पसंद आएंगे। तो धुएंदार स्मोकी फ्लेवर वाले ये चिकन मामना के साथ चटपटी स्पाइसी Green Chutney सर्व करूँगे तो ये चिकन मामना बहुत ही टेस्टी लगेंगे। आप देख सकते हैं कि बहुत ही सॉफ्ट और जूसी हमारे मामने बने हैं और प्याज और नींबू के साथ ये चिकन मामना खाने का तो मज़ा ही कुछ और है। तो आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो मेरी चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि ऐसी ही नई नई रेसिपी आपको मेरी मिलती रहे। तो चलिए इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, हैप्पी कुकिंग।